अगर आप एल्बम डिज़ाइनिंग की समस्या से परेशान हैं तो ये वीडियो एक बार ज़रूर देखें। Album Formula software के साथ अपने एल्बम डिज़ाइनिंग के काम को बहुत ही फास्ट और बहुत ही आसान बनाएँ। बस आपको फ़ोटोज़ को सेलेक्ट करना है और software आपको ऑटोमेटिक पीएचडी टेम्पलेट सजेस्ट कर देगा। और आपको बस अपने पसंद की किसी भी पीएचडी टेम्पलेट में डबल क्लिक करना है और आपका एल्बम सीट कुछ ही सेकंड्स में रेडी हो जाएगा। बस यही दो तीन स्टेप आपको रिपीट करना है और आपका एल्बम कुछ ही मिनटों में रेडी हो जाएगा।
को भी ओपन कर लेते हैं। जैसे ही मैंने software पर डबल क्लिक किया तो हमारा software भी एल्बम फोटोशॉप के साथ ओपन होने लग जाएगा और ऑटोमेटिक फोटोशॉप के साथ अटैच होके काम करने लग जाएगा। तो ये देखिए हमारा फोटोशॉप ओपन हो गया है और यहाँ से हमारा Album Formula भी ओपन हो गया है। तो ठीक, यहाँ पे देखिए आप अपने अकॉर्डिंग इसका पोजीशन भी सेट कर सकते हैं, इसको कैसे करना है इसकी वीडियो मैंने बना दी हुई है, काफ़ी डिटेल में वीडियो है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, फिलहाल मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे टॉप मोस्ट का जो ऑप्शन है इसे अनचेक कर दे रहा हूँ ताकि जो मेरी टास्क बार है वो सब मुझे प्रॉपर दिखे और मैं काफ़ी आसानी से चीज़ों को नेविगेट कर पाऊँ। तो यहाँ पे देखिए हम आज देखने वाले हैं ऑटो एल्बम के बारे में। तो यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन है जिसे हम कहते हैं ऑटो एल्बम। इसकी मदद से हम काफ़ी आसानी से एल्बम क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे एल्बम बटन पे क्लिक किया और एल्बम बटन पे यहाँ पे सबसे पहले मुझे क्या करना है, इमेज लोड करना है। तो इमेज लोड करने का काफ़ी आसान तरीका है और इसके ऊपर भी काफ़ी डिटेल में वीडियो बनाई गई है कि आप किस किस तरीके से अपने फोल्डर्स को, अपनी इमेजेस को इसमें लोड कर सकते हैं, तो वो भी चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप के अंदर मैंने यहाँ पे एक फोल्डर बनाया हुआ है Album Formula के नाम से और यहाँ पे मैंने कुछ इमेजेस रखी हुई हैं, ये टेक्स्ट टेस्ट इमेजेस। मैंने जैसे इसको डबल क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए ढेर सारी इमेजेस रखी हुई हैं। इन इमेजेस को मुझे अपने software में लोड करना है। तो वो कैसे करना है देखिए, यहाँ पे मैंने इसका यूआरएल यहाँ से पूरा कॉपी किया और यहाँ पे आके कंट्रोल वी कर दिया। जैसे ही मैंने कंट्रोल वी किया तो यहाँ पे देखिए जो हमारा फ़ोटोज़ का फोल्डर था वो यहाँ पे आ गया और सारी फ़ोटोज़ यहाँ पे लोड हो गई। साथ ही साथ यहाँ पे हमें फ़ोटोज़ का काउंट बताने लग गया कि इस फोल्डर में टोटल कितनी फ़ोटोज़ हैं। तो यहाँ पे देखिए 88 फ़ोटोज़ यहाँ पे हमें दिख रही हैं। ठीक है, अब हम देख रहे हैं कि इसके साथ हम एल्बम डिज़ाइनिंग कैसे कर सकते हैं, तो चलिए वो देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन है हमारे पास ऑटो एल्बम का। जैसे ही मैं इस ऑटो एल्बम के ऑप्शन पे क्लिक किया तो यहाँ पे एक छोटा सा पैनल ओपन हो गया। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या करना है, अपनी ऑटो पीएचडी को लोड करना है। वो लोड करना काफ़ी आसान है, बस आपको इस फोल्डर बटन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको नेविगेट करना है कि आपने अपनी ऑटो पीएचडी कहाँ पे रखी हुई है। जैसे कि मैंने यहाँ पे एफ ड्राइव में रखी हुई है, और जैसे यहाँ पे मैंने क्लिक किया, देखिए ये वन कन्वर्टेड बाय असलम, यहाँ पे मैंने ढेर सारी पी एच कन्वर्ट करके रखी हुई है और इसके अंदर ढेर सारे फोल्डर्स बने हुए हैं, सब फोल्डर्स बने हुए हैं। तो अगर मैं इस फोल्डर को यूज़ कर रहा हूँ तो इसके अंदर जितनी भी पी एच हैं वो सारी यहाँ पे लोड हो जाएंगी। तो जैसे ही मैंने इसे सेलेक्ट किया और ओके किया तो उसके अंदर जितनी भी पी एच थी वो इसके साथ अटैच हो गई हैं। अब जस्ट फॉर एग्जांपल कि अगर मुझे एक एल्बम डिज़ाइन करना है, एक सीट डिज़ाइन करना है, तो उसके लिए मुझे क्या करना है, बस यहाँ से अपनी फ़ोटोज़ को सेलेक्ट करना है। यहाँ से चलिए मैं अभी फ़िलहाल इसे टॉप मोस्ट को चेक कर देता हूँ और यहाँ से देखिए यहाँ पे कुछ सेटिंग्स दी हुई हैं। इस सेटिंग पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए आफ्टर कंप्लीटिंग सेटिंग का यहाँ पे एक ऑप्शन है। जैसे ही मैं इसे क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन ओपन हो जा रहा है। ठीक है, यहाँ से हम ये डिफाइन कर सकते हैं कि ये जो फोटोज़ हैं वो यूज़ करने के बाद यहाँ पे क्या होना चाहिए। यहाँ पे उस पर वाटर मार्क लग जाना चाहिए, या फिर वो फोटोज़ कलर हो जाना चाहिए, या फिर वो फोटोज़ यहाँ से रिमूव होना हो जानी चाहिए, या फिर वो फोटोज़ यहाँ से मूव होके किसी दूसरे फोल्डर में चले जाना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे सारा कस्टमाइजेशन ऑप्शन यहाँ पे आपको दिया गया है, इसे आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल कि मैं अभी यहाँ पे कर रहा हूँ मार्क कलर, कि जैसे ही मैं इन फोटोज़ को यूज़ करूँ उसके ऊपर एक कलर मार्क हो जाए, ताकि मुझे ये पता चले कि ये फ़ोटोज़ मैंने यूज़ कर ली हैं। तो यहाँ पे मैंने अभी इसको यूज़ किया मार्क कलर और इसे मैंने कर दिया ओके। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ से मैं एक अमाउंट फ़ोटोज़ ले लेता हूँ। जस्ट फॉर एग्जांपल एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहाँ से मैं आठ फ़ोटोज़ को सिलेक्ट किया और जैसे ही मैंने यहाँ पे आठ फ़ोटोज़ को सिलेक्ट किया, यहाँ पे देखिए आठ फ़ोटोज़ के हिसाब से मुझे यहाँ पे पी एच डीज़ दिखाने लग गया। आपको जो भी पी एच डीज़ पसंद आती है आप उसे पे सिंपल डबल क्लिक करना है या फिर जो सीट है वो रेडी हो जाएगा। जस्ट फॉर एग्जांपल कि मुझे ये वाली जो पी एच डी है वो काफ़ी पसंद आ रही है, मैंने इस फोटो को सेलेक्ट किया और इस पर डबल क्लिक कर दिया। और जैसे ही मैंने इस पर डबल क्लिक किया तो देखिए ये फोटोशॉप में ऑटोमेटिक ओपन हो गई और इस पर सारी फ़ोटोज़ वन बाय वन और सारी फ़ोटोज़ प्रॉपर सीक्वेंस से एक एक फ़ोटोज़ अपने जगह पे जाके प्रॉपर फिट हो जाएंगी। इस तरीके से आप इसमें काफ़ी आसानी से एल्बम सीट्स क्रिएट कर सकते हैं और इसमें सिर्फ आप ट्रेडिशनल ही नहीं बल्कि आप इसमें डीएम्स भी बना सकते हैं। तो ये देखिए ये सीट्स जो है हमारी रेडी हो गई। अगर आपको लगता है इसमें कोई चेंजेस करना है तो जस्ट फॉर एग्जांपल कि ये जो फोटोज़ है इसे मुझे थोड़ा सा चेंज करना है, ये ब्लैक एंड वाइट है, मुझे इसे ब्लैक एंड वाइट नहीं चाहिए, तो मैंने इसे सेलेक्ट किया और इसके लेयर पैनल पे यहाँ पे देखिए इसका जो ब्लेंडिंग मोड है, लुमिनोसिटी है, मैंने इसे नॉर्मल कर दिया और इसका जो ओपेसिटी है वो मैंने हंड्रेड परसेंट कर दिया। तो ये देखिए ये फोटो जो हमारी ओरिजिनल टोन पे वापस आ गई। और इसे मुझे और थोड़ा सा पोजीशन एडजस्ट करना है तो मैंने यहाँ से देखिए इसका पोजीशन भी एडजस्ट कर लिया। इस तरीके से आप इसमें काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल कि आपको ये फोटो यहाँ पे चाहिए और ये फोटो यहाँ पे चाहिए, तो देखिए उसके लिए क्या करना है, आपको इस फोटो को सिलेक्ट करना है और शिफ्ट के साथ इस फोटो को सिलेक्ट करना है। और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया हुआ है फार्मूला प्लगइन्स। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है स्वैप इमेज।
जैसे मैं इस स्वैप इमेज बटन पे क्लिक करूँगा तो ये ऑटोमेटिक अपनी पोजीशन चेंज कर लेगी। और यहाँ पे इसमें और भी ढेर सारे ऑप्शंस हैं जिसके बारे में हम आने वाली वीडियोस में काफ़ी डिटेल में देखेंगे। अभी फ़िलहाल हम देख रहे हैं ऑटो एल्बम क्रिएट करना। तो देखिए यहाँ पे जो मेरी एक सीट है वो रेडी हो गई और जो फोटोज़ भी मैंने यहाँ पे यूज़ की थी वो देखिए सारी फ़ोटोज़ यहाँ पे मार्क हो गई, जिससे मुझे पता चल रहा है कि ये फ़ोटोज़ मैंने ऑलरेडी यूज़ कर ली है। ठीक है, और देखिए और मैं यहाँ से कुछ फ़ोटोज़ और सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यहाँ पे देखिए मैंने सात फ़ोटो सेलेक्ट की और यहाँ पे वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल के हिसाब से मुझे यहाँ पे देखिए सात फ्रेम्स के पी एच डीज यहाँ पे दिखने लगे हैं, जिनमें ये फ़ोटोज़ अच्छी लगेंगी। उस जिनमें ये फ़ोटोज़ अच्छे से फिट हो जाएं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे मुझे पी एच डीज दिखने लग गए। हमारा software ऑटोमेटिक वो आपको सजेस्ट कर दिया कि ये सात पी एच डीज, ये सात फ़ोटोज़ के हिसाब से ये पी एच डीज़ हैं, इन्हें इनमें से आप कोई भी एक पी एच डी यूज़ कर सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल कि मुझे ये पी एच डी ठीक लग रही है या फिर ये पी एच डी ठीक लग रही है, मैंने इस पी एच डी को सेलेक्ट किया, सिंपल मैंने डबल क्लिक किया और ये पी एच डी जो है हमारी फोटोशॉप में ओपन हो गई और इसमें देखिए सारी फ़ोटोज़ वन बाय वन और सारी फ़ोटोज़ सीक्वेंस से यहाँ पे फिल होने लग गई। तो ये देखिए ये जो हमारी सीट थी रेडी हो गई। और यहाँ पे भी देखिए आपको जो लास्ट फोटो है, अगर ये देखिए हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल होती तो भी वही लास्ट फोटो यहाँ पे अगर हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल फ्रेम होता तो भी वो यहाँ पे ही लगती। इस तरीके से अगर आप एल्बम डिज़ाइन करेंगे तो आपके जो फोटोज़ का सीक्वेंस है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और भी चलिए आइए हम और भी काफ़ी सारी डिज़ाइन करके देखते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल कि यहाँ से मैंने एक, दो, तीन, यहाँ से मैंने सिंपल तीन फोटो सेलेक्ट किया और तीन फोटो के हिसाब से हमें यहाँ पे पीएचडी सजेस्ट करने लग गया। आपको जो भी पीएचडी यहाँ पे पसंद आती है आप सिंपल उस पर डबल क्लिक कीजिए, वो फोटोशॉप में ओपन होगी और यहाँ से सारी फ़ोटोज़ उस पीएचडीज़ में, उस टेम्पलेट में ऐड हो जाएंगी। जस्ट फॉर एग्जांपल कि मुझे ये पीएचडी पसंद आ रही है, मैंने इस पर सिंपल डबल क्लिक किया और ये फोटोशॉप में ओपन हो गया और यहाँ पे देखिए सारी photos one by one photo, Photoshop में ओपन होंगी और उसमें और टेम्पलेट्स में सेट होती जाएंगी। ये देखिए ये तीनों फ़ोटोज़ हमारी यहाँ पे इस टेम्पलेट में प्रॉपर तरीके से सेट हो गई। अगर आपको इसमें कोई चेंजेस करने हैं तो आप चेंजेस भी कर सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल कि मुझे इस फोटो का पोजीशन ठीक करना है, इस फोटो का थोड़ा सा पोजीशन ठीक करना है, तो इस तरीके से हम इसमें एल्बम डिज़ाइन आसानी से कर सकते हैं। आप किसी भी साइज का एल्बम डिज़ाइन कर सकते हैं, किसी भी रेजोल्यूशन का एल्बम डिज़ाइन कर सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल कि ये जो इमेज है, देखिए मैं इसमें इमेज में गया, इमेज साइज में गया और ये जो टेम्पलेट हमें दिखा रहा है ये है ये है 10 बाई तीस का। अगर मैं इसे 12 बाई छत्तीस का करना चाहता हूँ तो उसके लिए यहाँ पे देखिए क्या करना है। यहाँ पे सिंपल मैं इस एरो बटन पे क्लिक किया, एल्बम बटन के जस्ट बाजू में यहाँ पे देखिए मुझे एक ऑप्शन दिख रहा है एरो। इस एरो बटन पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे देखिए चेंज एल्बम साइज का एक ऑप्शन आ गया। मैंने इस पे क्लिक किया तो यहाँ पे ढेर सारे प्रीसेट्स ऑलरेडी बने हुए हैं। अगर आपको अपने खुद के प्रीसेट्स बनाने हैं तो वो भी आप यहाँ बना, बना सकते हैं। इसके बारे में भी मैं एक काफ़ी डिटेल वीडियो बना दूंगा तो उससे आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे फ़िलहाल कर दिया बारह बाई छत्तीस। यहाँ से मैंने इसे बारह बाई छत्तीस को सेलेक्ट किया और इसे कर दिया ओके। और इसका रेजुलेशन भी मैं यहाँ से 300 हंड्रेड डी कर देता हूँ, ठीक है। और इसे मैं कर देता हूँ ओके। जैसे मैंने इसे ओके किया और अब मैं इसी पीएचडी को अगर डबल क्लिक करूँ तो ये पीएचडी वापस से इस पर ओपन होगी और इस बार ये बारह बाई छत्तीस की बन जाएगी। तो आप इस तरीके से किसी भी साइज की पीएचडी को अपने अकॉर्डिंग रिसाइज कर सकते हैं। ये देखिए ये पीएचडी भी यहाँ पे आके रेडी हो गई और इसका जो इमेज साइज है वो देख लेते हैं हम। मैं इमेज में गया, इमेज साइज में गया और इसे मैं यहाँ से पिक्सल से इंचेस कर देता हूँ। तो ये देखिए बारह बाई छत्तीस की और 300 रेजुलेशन में बनी। तो आप किसी भी पीएचडी को किसी भी साइज में कन्वर्ट कर सकते हैं काफ़ी आसानी से। और सेम पीएचडी यहाँ पे देखिए बनी हुई है जो कि है बारह दस दस बाई तीस की। ये देखिए मैं वापस से इमेज में गया, इमेज साइज में गया और यहाँ से मैंने इसे पिक्सल से इंचेस कर दिया। तो ये बनी हुई है दस बाई तीस की और 200 रेजुलेशन के साथ। तो इस तरीके से आप किसी भी साइज की पीएचडी को अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल कि अगर आपके पास दस बाई तीस की पीएचडी है, आप उसे बारह छत्तीस में कन्वर्ट करके बनाना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। वो इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। आने वाली वीडियोस में आपको ढेर सारी Album Formula के ढेर सारे फीचर्स के बारे में पता चलेगा। तो मेक श्योर आप इस चैनल पे बने रहिएगा ताकि आपको ऐसे ढेर सारे ऑप्शंस के बारे में पता चलता रहे। चलिए आइए हम और भी ढेर सारी पीएचडीज़ के साथ काम करके देखते हैं कि यहाँ से मैंने कुछ और फोटो सेलेक्ट कर ली। तो यहाँ पे देखिए उन फोटोज़ के अकॉर्डिंग मुझे यहाँ पे पीएचडी शो होने लग गई कि आपको कौन सी पीएचडी पसंद आ रही है। आपको जो भी पीएचडी यहाँ पे पसंद आए आपको सिंपल उस पर डबल क्लिक करना है। सेम जैसे ये पीएचडी मुझे अच्छी लग रही है, मैंने इस पर डबल क्लिक किया तो ये ऑटोमेटिक फोटोशॉप में ओपन हुई और ये बारह छत्तीस की पीएचडी बनेगी क्योंकि हमने यहाँ से इसका साइज जो है वो बारह छत्तीस कर दिया है। तो आपको जिस भी साइज़ का एल्बम बनाना है तो यहाँ से पहले आपको उसका साइज को डिफाइन करना है। उसके बाद आप किसी भी पीएचडी पर डबल क्लिक करेंगे तो वो ऑटोमेटिक जिस भी साइज़ में आपने इसको सेट किया होगा वो उस साइज़ में जाके एल्बम क्रिएट कर देगा, उस साइज़ में जाके आपको पेज बना के रेडी कर देगा। ठीक है, जैसे कि जस्ट फॉर एग्जांपल देखिए यहाँ पे मैंने एक बारह यहाँ पे मैंने इसका जो एल्बम साइज है वो मैंने बारह छत्तीस दिया था, तो ये पीएचडी जो है वो बारह छत्तीस में रेडी हो गई। ये टेम्पलेट जो है वो बारह छत्तीस में रेडी हो गया। और यहाँ पे मुझे कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत लग रही है, तो जस्ट फॉर एग्जांपल कि मुझे इसे चेंज करना है तो मैंने इसे सेलेक्ट किया, कंट्रोल टी किया और इसे मैंने थोड़ा सा एडजस्ट कर लिया और इस फोटो को भी मैं यहाँ से थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ।
तो इस तरीके से आप Album Formula के ऑटो एल्बम फीचर को काफ़ी आसान तरीके से यूज़ कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो मेक श्योर इस वीडियो को लाइक करिएगा। अगर और अगर आपका कोई सुझाव हो तो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। हम आपके सारे कमेंट पढ़ने की कोशिश करेंगे और आप इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा से ज़्यादा हमारे लिए हेल्प होगा और आपके सारे फोटोग्राफर्स भाइयों के लिए भी ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you for watching.